Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं stocks for twenty fourth of May 2023। This video is only for education purpose. यहाँ मेरा टेलीग्राम लिंक गिवन है, आप टेलीग्राम पर जाके truth of share market 1498 search करेंगे तो मिल जाएगा, प्लीज़ ज्वाइन कर लें। एंड व्हाट्सअप नंबर गिवन है for any kind of discussion. Start करते हैं HDFC bank, बट उससे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि आज बिग प्लेयर का क्या डेटा है। तो बिग प्लेयर ने 19,000 करोड़ की ऑप्शन सेलिंग की है, ठीक है, 19,000 करोड़, 19,000 करोड़ की है ना, तो काफ़ी बड़ी सेलिंग है। एंड uh, कल हो सकता है मार्केट ट्रेंडिंग हमें देखने को मिले, या ये हो सकता है कि फर्स्ट हाफ साइडवे हो जाए, है ना, प्रीमियम डीके मिल जाए इन्हें एंड then वो अपना प्रॉफिट बुक कर लें, है ना, फिर सेकेंड हाफ में ट्रेंडिंग मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं, देख के चलेगा। लेवल ट्रेड कीजिएगा, ना कि मूवमेंट के हाँ हमें लग रहा है ये होगा, ऐसा नहीं है ना। अब बात कर लेते हैं HDFC bank की। तो HDFC bank में क्या आज नया हुआ है, हम कल डिस्कस किए थे कि ये चार पाँच दिन से इसी रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है क्लोजिंग बेसिस पे। आज इसने इसके नीचे क्लोजिंग दी, ठीक है। तो क्लोजिंग देने का मतलब फुल्ली नेगेटिव नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। ये भी होता है कई बार फेक ब्रेकआउट होता है कि हाँ क्लोजिंग बेसिस पे इसने ब्रेकआउट तो दे दिया बट अगले दिन ये ऊपर आ जाए, है ना। तो अगर आप यहाँ पर हैं एंड नाइन फोर्टी फाइव के बाद भी अगर इसके नीचे रहता है तो आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं, बट हाँ, बट हाँ ये ही आपका एसएल रहेगा, है ना। ज़्यादा बड़ा एसएल लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो छोटा सा एसएल लेके मार्केट में आप यहाँ सेल कर सकते हैं, है ना। बट अगर इसके ऊपर जाता है तो आपको वन सेकेंड बाइंग साइड ही जाना रहेगा, है ना। फिर ये फेक ब्रेकआउट हो जाएगा अगर ये ऊपर आया तो, ठीक है। बट हाँ 945 के बाद फर्स्ट टू कैंडल में कुछ भी हो उससे नहीं, है ना। अभी हम बात कर लेते हैं लेवल की। तो 1638 के ऊपर हम बाय कर सकते हैं for the target of 1650 and 1661, ये दो टारगेट होंगे। एसएल क्या रहेगा, जो आज हमारी क्लोजिंग प्राइसेस है, है ना, तो 1634 का एसएल लेके चल सकते हैं। थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा 1633 का एसएल, क्योंकि ये लो प्राइस भी है। तो अगर ये ऊपर जाता है 1638 के ऊपर एंड सर्वाइव करता है तो उसके बाद ये चांसेस रहेंगे 80% कि ये इसके नीचे नहीं आएगा, है ना। अब अगर हम बात कर लेते हैं सेलिंग के लिए, तो अगर ये 1625 के नीचे ओपन होता है या ऊपर ओपन होकर इसका रेजिस्टेंस लेता है 1625 का, तो हम सेल कर सकते हैं for the target of 1616 and 1602, ये दो टारगेट के लिए सेल कर सकते हैं। यहाँ पर एसएल क्या रहेगा, तो यहाँ पर एसएल 1635 का रहेगा, 10 पॉइंट का एसएल रहेगा, क्लियर रखिएगा।
So that's for H D F C. Next बात कर लेते हैं हम axisbank. Axisbank कल भी हमारा डिस्कशन होता है कि जब तक ये इस लाइन के नीचे नहीं चला जाता, 909 के नीचे नहीं चला जाता, हम बेरिश नहीं होंगे, है ना। दो दिन हो गए इसको इस कैंडल के नीचे नहीं जा रहा है, है ना। तो हो सकता है कल भी इसके ऊपर ही स्टार्ट कर दे जर्नी और नीचे भी जा सकता है। अगर नीचे जाएगा तो हम सेल कर सकते हैं। 909 के नीचे गया तो 899 का फर्स्ट टारगेट एंड 889 का सेकंड टारगेट, ये दो टारगेट रहेंगे। 914 हमारा एसएल रहेगा, 914 सेलिंग साइड, ठीक है। और अगर हम बाय करेंगे तो 919 के ऊपर अगर यहाँ सर्वाइव करता है तो हम बाय कर सकते हैं। First target 929 and second target 939 का रहेगा। यहाँ पर एस एल क्या लेके चलेंगे तो एस एल यहाँ पर 913 का बनेगा, ठीक है। So that's for axis bank. अभी हम बियरिश नहीं है। बियरिश कब होंगे? जब ये 909 के नीचे जाएगा। देखिए काफ़ी दिनों से यहीं कंसोलिडेशन कर रहा है, ब्रेकआउट दिया एंड then consolidation. अब ये जो हैमर बना था उसका जब तक बॉटम नहीं ब्रेक हो जाता तब तक ये हैमर वर्क करेगा। जब ये बॉटम ब्रेक हो जाएगा, सर्वाइव कर लेगा, तो ये हैमर आपका जो बना है बुलिश हैमर वो कैंसिल आउट हो जाएगा एंड उतना ही जितना मूवमेंट अपर साइड हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना ही डाउनवर्ड साइड मूवमेंट हमें मिल सकता है। So that's for Axis bank. Next बात कर लेते हैं, नेक्स्ट is S B I. तो एस बी आई में क्या है, एस बी आई ने आज ब्रेकआउट देने की कोशिश की इस रेंज को, बट हाँ उसके बाद क्लोजिंग बेसिस पे वहीं आ गया। तो 580 के ऊपर जाता है वन सेकेंड कल और सर्वाइव करता है तो हम फिर बाय करेंगे 81 के ऊपर एंड 587 का फर्स्ट टारगेट एंड 595 का सेकंड टारगेट होगा। एस एल क्या लेके चलना है तो एस एल आप जो लेके चलेंगे that is 578, ठीक है, 578 का एस एल लेके चलेंगे। सेलिंग कहाँ करना है तो 575 के नीचे जाता है तो हम सेल कर सकते हैं for the target of 568 and 561, ठीक है, ये दो टारगेट के लिए हम सेल कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखें कि एस एल क्या होगा तो यहाँ पर एस एल 579 का होगा, 4 पॉइंट का एस एल होगा। अभी तक क्या है, अभी तक देखो लो, इसका लो को ब्रेक नहीं कर रहा और लो हायर साइड जाता जा रहा है, यानी बुलिश सेंटीमेंट है ना। तो बाकी फिर कल देखते हैं कल किस लेवल पे मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is reliance. Reliance ने क्या किया, reliance ने इस लेवल का ब्रेकआउट दिया, आज रिटेस्टिंग कर ली, ठीक है। तो अब देखो कल का मूवमेंट अगर इसके नीचे आता है तो वन सेकेंड यहाँ आने की कोशिश करेगा, यानी अगर हम बात करें 2450 के नीचे आता है तो 2434 हमारा फर्स्ट टारगेट एंड 2415 हमारा सेकंड टारगेट होगा। बट अगर ये रिटेस्टिंग है और इसके बाद अगर मूवमेंट स्टार्ट होता है तो 2456 के ऊपर हम बाय करेंगे for the target of 2472 and then second target हमारा 2497 होगा, ठीक है। एस एल क्या लेके चलना है तो एस एल आपका होगा 2453, Two four five three for buying and अगर हम सेलिंग की बात करें तो टू फोर फाइव फाइव का एस एल आपका फॉर बाइंग रहेगा, फॉर सेलिंग रहेगा, ठीक है। सो अभी क्या है, अभी स्ट्रक्चर जो बना हुआ है वो ये है कि यहाँ पर इसका ब्रेकआउट दिया और रीटेस्टिंग होगी। अब कल डिपेंड करेगा कि ये फेक ब्रेकआउट था, ये नीचे आ जाए, इस टाइप का कैंडल भी बन सकता है ना, तो दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है, यदि रेड कैंडल बन जाए, इवनिंग स्टार बन जाए, और अगर इसको इसने सपोर्ट की तरह यूज़ किया तो फिर हमें बुलिश मूवमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। So that's for Reliance. Next बात कर लेते हैं हम टाटा मोटर। टाटा मोटर ने क्या किया, देखो टाटा मोटर जो रिलायंस में बना है, रिलायंस में ये स्ट्रक्चर बना है और टाटा मोटर ने थर्ड डे का स्ट्रक्चर बताया। तो कल रिलायंस में इस टाइप की कैंडल हमें देखने को मिल सकती है। ये लेवल ब्रेकआउट हुआ, रीटेस्टिंग हुई, यहाँ तक रिलायंस में आज बना है और टाटा मोटर में कल बना था। और आ, कल के रेस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो इसने यहाँ मूवमेंट दिया बुलिश, है ना। अब नेक्स्ट लेवल क्या है, 530 के ऊपर जाता है तो हम बाय करेंगे for the target of 537 and second target 544 का रहेगा, है ना। एसएल क्या लेके चलना है, तो एसएल आपका रहेगा 525 का। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि 521 के नीचे हम सेल करेंगे for the target of 516 and 510, दो टारगेट के लिए। अगर हम बात करें एसएल क्या रहेगा यहाँ पे, तो 526 का एसएल आप यहाँ पे लेके चलेंगे, ठीक है। That's for Tata motor. अभी बुलिश है ना, अभी अगर लॉन्ग टर्म में देखें तो बुलिश है। बात कर लेते हैं अडानी इंटरप्राइजेस का। कल हमने लेवल लिए थे, मुझे भी उम्मीद नहीं थी वैसे तो कि एक दिन में ही इतना बड़ा टारगेट ही अचीव कर लेगा, बट इसने हमारे टारगेट के भी ऊपर गया है ना। तो फर्स्ट टारगेट पे ही क्लोजिंग दी ऑलमोस्ट 2664, ये हमारा टारगेट था, तो 2664 से ऊपर तक गया ये। इवन हम बात करें हाई इसका 2734 का था, ठीक है। तो अच्छा खासा टारगेट था 2421 के ऊपर से 2664, ठीक है, तो काफ़ी अच्छा टारगेट ना। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट, अब क्या है सिनेरियो, तो मोस्ट प्रोबेबली कल दो दिन की रैली हो चुकी है, कल हो सकता है ये थोड़ा साइड वे रहे, है ना, एंड हो सकता है कल एंड परसों, क्योंकि परसों एक्सपायरी है तो परसों भी साइड वे रह सकता है, है ना, क्योंकि काफ़ी प्रीमियम डिके करा सकता है। बट हाँ, लेवल ट्रेड हमें करना है, तो लेवल क्या है, 2664 के ऊपर जाए सर्वाइव करे तो फिर हम आ, ये अपर साइड के मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और एक बार ये आज के हाई पे गया तो हमारा S L cost to cost shift कर लीजिएगा, है ना, हम लॉस नहीं लेंगे, हाँ cost to cost S L shift कर लेंगे, ठीक है। Target क्या रहेंगे, 2850 का फर्स्ट टारगेट रहेगा एंड सेकंड टारगेट 3017 का रहेगा, ठीक है। तो आ, ये अपवर्ड्स डायरेक्शन में हमारे टारगेट रहेंगे। डाउनवर्ड डायरेक्शन की बात करें 2422 के नीचे हम सेल कर सकते हैं for the target of 2220 and 2070, ये दो टारगेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहेंगे। अच्छा, इसमें एसएल काफ़ी बड़े रहेंगे, है ना। तो आप क्या करना है, आपको 15 मिनट की कैंडल लगानी है एंड 15 मिनट की कैंडल में हमें देखना है कि हाँ कैंडल के लो हम ट्रेलिंग एसएल शिफ्ट करते रहेंगे, ठीक है। जब भी आ, हम इसमें एंट्री करेंगे तो फिफ्टीन मिनट्स की कैंडल और दो तीन कैंडल अगर आपके डायरेक्शन में बन जाए तो आप फिर फाइव मिनट पे शिफ्ट हो जाइएगा, है ना। फिर दो तीन कैंडल फाइव मिनट की बन जाए तो वन मिनट पे शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है, ताकि हम जो प्रॉफिट गेन कर लें उसका मैक्सिमम पार्ट घर पे ले जा सके ना। तो ये क्लियर रखेगा, इसमें सेल इस टाइप से हमें शिफ्ट करना रहेगा क्योंकि काफ़ी हाईली वॉलेटाइल है, है ना। तो और अगर इसी रेंज में खुले यहीं कंसोलिडेट करें, ट्रेड मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो प्रीमियम डिके ही होने हैं कल, है ना। आज भी इसके प्रीमियम दो दिन एक्सपायरी के हैं बट काफ़ी ज़्यादा थे। एंड इवन आज भी अगर किसी ने ऑप्शन बाय किया होगा तो सी पी दोनों में लॉस है। अगर उसने इस रेंज में यहाँ कहीं आके, यानी जब ये ओपन हुआ था ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पे था and twenty five hundred P और ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड सी दोनों डिके हुए हैं, ना। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अगर मूवमेंट दे तो हमें एंट्री करनी है, अदरवाइज़ नहीं। इवन ऑप्शन में मत कीजिएगा, नेक्स्ट अगर आप चाहें तो डायरेक्टली स्टॉक में कर लीजिएगा, है ना, क्योंकि वॉलेटिलिटी हाई है तो ऑप्शन के प्रीमियम बढ़े हुए हैं और ये साइड वे करके सारे प्रीमियम खा जाएंगे, है ना, तो अवॉइड कीजिएगा। That's for Adani enterprises. I hope यहाँ तक क्लियर होगा। अगर क्लियर है तो please like, share and subscribe and also comment. Comment बहुत ज़रूरी, तो प्लीज़ कमेंट। Thank you.